Hello everyone, welcome to GDC eTutor. आज की इस वीडियो में हम नेचुरल कार्मिनेटिव एजेंट के अंडर ब्लैक पेपर को डिस्कस करेंगे, जिसको हम काली मिर्ची के नाम से भी जानते हैं। ब्लैक पेपर को और कौन से नाम से जाना जाता है, उसको कौन सा पार्ट मेडिसिनली यूज़ किया जाता है, उसका बॉटनिकल नेम क्या है और वो कौन से प्लेस में मेनली पाया जाता है, उसका कल्टीवेशन एंड कलेक्शन कैसे किया जाता है और ब्लैक पेपर में कौन सा ऐसा टेस्ट है, कौन सा ऐसा ऑर्डर है और साथ ही साथ उसमें कौन से ऐसे केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है जो कि हमें मेडिसिनली और कॉमर्शियली बेसिस पे यूज़ होगा। सो, इन सब बातों का हम डिटेल से डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। सो ब्लैक पेपर एक एल्कलॉइड कंटेनिंग ड्रग है, साथ ही साथ इसमें वोलेटाइल ऑयल भी प्रेजेंट होता है। इसके सिनोनिम में आते हैं तो इसको हम पेपर कहते हैं और इसका जो नेम है पाइपर निग्रम भी कहते हैं और इसको कहीं कहीं पे मैरिचा भी कहा जाता है, क्योंकि इसको हम काली मिर्च भी कहते हैं और कहीं कहीं पे इसको मैरिचा भी कहा जाता है, जो कि एक मिर्च का सिनोनिम है। अब इसके बायोलॉजिकल सोर्स पे आते हैं तो इसको हम इसके ड्राइड अनरिप फ्रूट से ऑब्टेन करते हैं। अनरिप फ्रूट मतलब जो अच्छे से मैच्योर ना, ना हुआ हो, ऐसे फ्रूट से ऑब्टेन करेंगे। एंड इसका जो बॉटेनिकल नेम है वो है पाइपर निग्रम, जिसकी फैमिली है पाइपरेसी। सो इसको हम पाइपर निग्रम प्लांट से ऑब्टेन करते हैं एंड इसकी फैमिली है पाइपरेसी। इसके जियोग्राफिकल सोर्स पे आते हैं तो ये इंडिजिनस है साउथ इंडिया में। इंडिजिनस का मतलब होता है कहाँ पे वह सबसे पहले पाया गया, उसका ओरिजिन कहाँ हुआ। तो सबसे पहले ये साउथ इंडिया में पाया गया। साथ ही साथ इसका जो कल्टीवेशन है वह इंडोनेशिया, ब्राज़ील, मलेशिया और श्रीलंका में भी इसका कल्टीवेशन किया जाता है। और हमारा जो इंडिया है वह फर्स्ट रैंक में है कल्टीवेशन और कलेक्शन के लिए। ब्लैक पेपर का जो कल्टीवेशन कलेक्शन है इंडिया में सबसे ज़्यादा होता है। सो, इसका जो सिनोनिम है biological source and geographical source के बाद ब्लैक पेपर के कल्टीवेशन कलेक्शन में आते हैं। ब्लैक पेपर के कल्टीवेशन के लिए मेनली हम सोइंग करते हैं। सोइंग मीन्स होता है बोवाई। बोवाई करने के लिए इसका सीड पार्ट का हम यूज़ करेंगे और कहीं कहीं पे इसका प्रोपागेशन करते हैं बाय कटिंग। इसका जो प्लांट पार्ट होता है उसको हम कट कर लेंगे, देन उसका प्रोपागेशन करते हैं। इसके लिए हम दो मेथड का यूज़ करते हैं। कभी कभार हम क्या करते हैं, इसका कटिंग करते हैं प्लांट पार्ट का। यदि हम प्लांट पार्ट का जो कटिंग करेंगे और उसका जो प्रोपागेशन करेंगे वो उसका जो ग्रोथ है वो सेकेंड ईयर में ही हमें ऑब्टेन हो जाएगा, बट इसका जो सर्वाइव है वो ओनली फिफ्टीन ईयर के लिए रहेगा। और जब हम इसका सीड पार्ट का यूज़ करेंगे, इसका सोइंग के लिए, बुआई के लिए सीड पार्ट का जब यूज़ करेंगे तो ये क्या होता है, इसका फ्रूटिंग हमें सेवन से एट ईयर बाद ऑब्टेन होता है, बट ये सर्वाइव क्या करता है, सिक्सटी ईयर तक ये सर्वाइव करता है।
सो, यहाँ पे आप यही बात हो गई कि यदि हमें ये जल्दी ऑब्टेन होगा तो इसका सर्वाइव है वो कम टाइम के लिए रहेगा। बट ये जब हमें थोड़े देर में ऑब्टेन होगा तो इसका सर्वाइव भी लॉन्ग टाइम तक ये करेगा। जब इसका हम कटिंग करते हैं then उसके बाद मार्च से अप्रैल मंथ में हम इसका प्लांटेशन करेंगे। और इसका प्लांटेशन के लिए हमें ये बात ध्यान रखना होगा कि इसका जो डिस्टेंस है वो मेनली थ्री टू फोर मीटर का रहे ओके ताकि वो अच्छे से ग्रोथ कर सके। Then उसके बाद जब इसका हम प्लांटेशन कर लेंगे, उसके बाद इसका जो फ्लावरिंग है वो mainly May to June month में इसका फ्लावरिंग होने लगेगा। और इसका जब हार्वेस्टिंग का टाइम आएगा, तब हमें इस बात का याद रखना पड़ेगा कि ये ऑरेंज और रेड कलर का जब हो जाएगा तभी हम इसका हार्वेस्टिंग करेंगे एंड इसका हैंड पिकिंग मेथड भी यूज़ करते हैं। हैंड पिकिंग कर लेंगे, इसका जो फ्रूट है उसका mainly February to March month में इसका हैंड पिकिंग करेंगे। उसके बाद इसको हम ड्राई करते हैं। ड्राई करने के लिए हम ये याद रखेंगे, जब इसका हम ड्राई करेंगे तब इस प्रकार से आप इमेज में देख सकते हैं ब्लैक पेपर में व्रिंकल्स आ जाते हैं। व्रिंकल आ जाएगा और इसका जो कलर है वो ब्लैक कलर का इस टाइप से हो जाएगा। Then उसके बाद इसका जो पैकेजिंग करेंगे ड्राई होने के बाद और इस बात का ध्यान रखेंगे कि इसमें कुछ प्रकार से भी कंटामिनेशन ना हो। सो ये हमारा सिंपल सा ब्लैक पेपर का कल्टीवेशन एंड कलेक्शन मेथड था। अब इसके बाद इसके मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर में आते हैं। ब्लैक पेपर के मैक्रोस्कोपिकल कैरेक्टर पे आते हैं, जिसको ऑर्गेनोलेप्टिक कैरेक्टर भी कहते हैं। सो, इसके कलर में आएँगे तो कलर इसका होता है ब्लैकिश ब्राउन कलर का और ग्रीनिश ब्लैक कलर का भी ये होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं black pepper greenish black colour का और ब्लैकिश ब्राउन कलर का भी होता है। इसके बाद इसके टेस्ट में आएँगे तो इसका टेस्ट होता है एरोमेटिक एंड पंजेंट इसका टेस्ट होता है। मीन्स इसमें एक तीखा सा टेस्ट होता है, इसीलिए हम इसको काली मिर्च भी कहते हैं। इसके बाद इसके शेप में आएँगे तो इसका शेप होता है ग्लोब्यूलर एंड व्रिंकल्ड। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसमें ये इसका जो शेप है वो ग्लोब्यूलर शेप का होता है और इसमें जो है ड्राई करने के बाद इसमें यहाँ पे व्रिंकल्स बन जाते हैं। और इसका जो सीड पार्ट है यहाँ पे आप इमेज में इजीली समझ सकते हैं, इसमें क्या होता है पेरिकार्प होता है जिसमें व्हाइट कर्नल्स होता है, ये इसका कर्नल पार्ट है। Then इसमें देखते हैं इसके सीड पार्ट में और क्या क्या होता है, तो इसमें होता है पेरिस्पर्म एंड इसमें होता है small endosperm and embryo भी इसमें प्रेजेंट होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये पेरिकार्प है और इसमें पेरिस्पर्म, एंडोस्पर्म एंड एम्ब्रियो भी इसमें प्रेजेंट होता है। सो, ये था हमारा सिंपल सा macroscopical character of black pepper. Black pepper के केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट में आते हैं, देखते हैं उसमें कौन कौन से ऐसे केमिकल हैं जो कि मेनली इसके टेस्ट और ऑर्डर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सो, इसमें होता है एल्केलॉइड जो कि है पाइपेरिन एंड इसमें वोलेटाइल ऑयल भी प्रेजेंट होता है। साथ ही साथ इसमें पंजेंट टेस्ट है वो मेनली इसके रेजिन के कारण रिस्पॉन्सिबल होता है। इसमें प्रेजेंट होता है पाइपेरिडिन एंड कुछ अमाउंट में इसमें स्टार्च भी प्रेजेंट होता है। और इसका जो वोलेटाइल ऑयल है वो मेनली येलोइश कलर का होता है और इसका जो मेन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट है ऑयल का वो है एल और इसमें साथ ही साथ कार्योफाइलिन भी इसमें प्रेजेंट होता है। सो, इसके केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट के बाद ब्लैक पेपर के हम यूजेस में आते हैं। सो, इसको हम एज अ एरोमेटिक भी करते हैं यूज़ क्योंकि एक अच्छा सा इसमें टेस्ट रहता है इसलिए हम as a aromatic and flavouring agent की तरह भी यूज़ करते हैं। स्टिमुलेंट की तरह यूज़ करते हैं क्योंकि ये क्या करता है स्टमक के पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट को इंक्रीज कर देता है जिससे कि जो गैस बना रहता है वो इजली एक्सपेल आउट हो जाता है। इसीलिए इसको हम एज अ स्टिमुलेंट यूज़ करते हैं। स्टमक एक की कंडीशन में भी करते हैं। जब हमारे स्टमक में जो गैस बन जाता है तो हमें एक ऐठन सा फील होता है, स्टमक पेन होता है, तो इससे रिलीफ के लिए हम ब्लैक पेपर का यूज़ करते हैं। एज अ कार्मिनेटिव एजेंट भी करते हैं यूज़ क्योंकि ये क्या करता है, स्टमक में गैस बनने नहीं देता, इसीलिए एज अ कार्मिनेटिव एजेंट की तरह भी यूज़ करते हैं। और इसको हम मेनली यूज़ करते हैं as a condiment. Condiment means मसालों के रूप में इसका हम यूज़ करते हैं, क्योंकि जो इसका एक पंजेंट टेस्ट है, जो स्पाइस होता है, मसाले होते हैं और इस, इसका जो पंजेंट टेस्ट है, इसीलिए हम इसको स्पाइस में भी करते हैं, जैसे कि चाट हो गया, पिकल्स है, इन सब में हम इसका यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें एक अच्छा सा टेस्ट होता है। साथ ही साथ ये क्या करता है, स्टिमुलेट करता है टेस्ट बड्स को। टेस्ट बड को जब ये स्टिमुलेट करेगा तो हम जो भी चीज़ टेस्ट करेंगे तो क्या करता है, ये और ज़्यादा स्पाइसी लगता है और ज़्यादा टेस्टी लगता है, इसीलिए हम इसको मसालों के रूप में यूज़ करते हैं। और ये साथ साथ क्या करता है, इंक्रीज करता है गैस्ट्रिक जूस को। So this is all about black pepper. यहाँ पे हमारा नेचुरल कार्मिनेटिव एजेंट कंप्लीट होता है। इसके नेक्स्ट वीडियो में हम नेचुरल एस्ट्रिंजेंट एजेंट के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you.